नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की खबरों पर। लालकुआं की होली में दिखाई दे रहा है कई प्रांतों की संस्कृतियों का संगम। विभिन्न संस्कृतियों का संगम स्थल गेटवे ऑफ कुमाऊं में होली की धूम मचनी शुरू हो गई है। यहाँ पर कुमाऊं गढ़वाल के साथ ही पूर्वांचल, राजस्थान, हरियाणा, ब्रज समेत कई स्थानों की सांस्कृतिक होली का संगम हो रहा है। होली में यहाँ के निवासी क्षेत्रवाद की सोच का दहन कर आपसी एकता व भाईचारे का संदेश देते हैं। नगर में हिंदू व मुस्लिम समुदाय के लोग सभी त्योहारों को मिलजुल कर मनाते हैं। होली पर्व में भी यहाँ पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्मों के लोग एक दूसरे को रंग लगाकर अपनी एकता का परिचय देते हैं। रुद्रपुर में फंदे से झूला युवक, पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर शुरू की जांच। अज्ञात कारणों के चलते रुद्रपुर ट्रांजिट कैंप निवासी युवक ने फंदे से लटककर आत्महत्या कर ली। आनन फानन में स्वजनों ने आसपास के लोगों की मदद से उसे फंदे से उतारा और जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया, जिसका पता चलते ही स्वजनों में कोहराम मच गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने जानकारी ली। फिलहाल आत्महत्या के कारणों का पता नहीं चल सका है और स्वजनों से मामले में पूछताछ की जा रही है। और अब खबरें उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश में चार चरण में 15 अप्रैल से मतदान, 2 मई को होगी गिनती। उत्तर प्रदेश में गांव की सरकार बनाने का इंतजार समाप्त हो गया है। प्रदेश में चार चरणों में 15 अप्रैल से मतदान होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने शुक्रवार को मतदान की तारीखों का ऐलान कर दिया। पंचायतों के आरक्षण को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। सुनवाई से पहले ही निर्वाचन आयोग ने चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी है और इसी के साथ प्रदेश में चार चरण में 15, 19, 26 तथा 29 अप्रैल को मतदान होगा। मेरठ में बेकाबू रोडवेज बस ने बरपाया कहर, 12 वाहनों को मारी टक्कर, एक की मौत व 20 घायल। गुरुवार शाम नोएडा से मेरठ आ रही रोडवेज बस ने दिल्ली रोड पर बेकाबू हो गई। मेवला फ्लाईओवर से ईदगाह चौपला तक बस ने करीब 12 वाहनों को टक्कर मारी। इसके बाद ईदगाह चौपला पर रॉन्ग साइड जाकर रुकी। एक किशोरी समेत 20 लोग घायल हो गए, जबकि एक की मौत हो गई। घायलों को केएमसी व जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। भीड़ ने चालक को पिटाई करने के बाद पुलिस को सौंप दिया। घटना का कारण चालक का नशे में गाड़ी चलाना बताया जा रहा है। बेड़क नगर में पुलिस की मौजूदगी में सभासद पति को पीटा, 3 महिला समेत 4 गिरफ्तार। टांडा नगर में अतिक्रमण हटाने पहुंची टीम व अवैध चबूतरे का निर्माण कर अतिक्रमण करने वाले परिवार के मध्य जमकर कहासुनी हुई। मौके पर सभासद पति शकील अहमद को लोगों को समझाने के लिए बुलाया गया, जहां आरोपियों ने उनको ही पीट दिया। इस दौरान पुलिस ने घटनास्थल में 3 महिलाओं समेत 4 लोगों को हिरासत में ले लिया।
आज के बुलेटिन में बस इतना ही। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए दैनिक भास्कर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश।